दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी। दोस्तों आज हम मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान का दूसरा लेक्चर है। तो इसके पहले मैंने एक लेक्चर बना दिया है जिसमें मैंने 25 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। अब हम यहाँ से 26वें क्वेश्चन से देखेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि देखिए 25 क्वेश्चन करने में लगभग 30 से 35 मिनट लगता है, ठीक है। मैं इसकी संख्या बढ़ा सकता हूं, लेकिन एक घंटा इसमें एक लेक्चर में लग जाएगा। यदि आप बोलें कि इसी तरह से चलने दूं 25-25 क्वेश्चन या क्वेश्चनों की संख्या बढ़ाऊं, यदि बढ़ाना है तो मुझे कमेंट्स करके बता दीजिए कि क्वेश्चनों की संख्या इतनी रहने दूं कि बढ़ा दूं। दूसरी चीज़, आप लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए बिना देरी किए हम यहाँ पर छब्बीसवें क्वेश्चन से इसकी शुरुआत कर देते हैं। तो प्रश्न क्या है आपकी स्क्रीन पर? प्रश्न है, निम्न में से किस स्वतंत्रता सेनानी का जन्म मध्य प्रदेश में हुआ था? तो किन का हुआ था? यहाँ पर टांट्या भील का भी हुआ था और चंद्रशेखर आजाद का भी हुआ था। तो आंसर क्या रहेगा इसका? थर्ड आंसर रहेगा, उपरोक्त दोनों इसका जो है करेक्ट आंसर रहेगा। इनके बारे में हम थोड़ी सी यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव जानकारी ले लेते हैं। टांट्या भील जो है, इनका जन्म कहाँ पर हुआ था दोस्तों? पश्चिमी निमाड़ में इनका जन्म हुआ था। सन क्या था? 1842 में। कब हुआ था? 1842 में इनका जन्म हुआ था। भील प्रदेश जो है, ठीक है, यहाँ पर के यह जननायक थे। इसके अलावा हम यहाँ पर देख रहे हैं चंद्रशेखर आजाद, इनका जन्म जो है अलीराजपुर के भावरा जो ग्राम है यहाँ पर हुआ था और इनका जो डेट है वह है 23 जुलाई 1906 को इनका जन्म हुआ था। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस सदी में दिल्ली सल्तनत में मध्य प्रदेश के पूर्वी हिस्सा पर अधिकार कर लिया था? दिल्ली सल्तनत ने मध्य प्रदेश के पूर्वी हिस्से पर कब, कौन सी सदी में अधिकार किया था? तो इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा वह रहेगा 13वीं शताब्दी में। कब किया था? 13वीं शताब्दी में जो है दिल्ली सल्तनत का अधिकार हो गया था। कहाँ पर हो गया था उसको हम उत्तरी, देखिए तीन तरह से हम उसको जान सकते हैं, उत्तरी मध्य प्रदेश, ग्वालियर रियासत या हिंदू रियासत भी उसको हम बोला करते थे, क्योंकि यहाँ पर तोमर वंश का शासन था, ठीक है, तो इसको हम बोलते थे। और किसने यहाँ पर कब्जा किया था? 1231 में दिल्ली के जो सुल्तान थे, कौन थे? इल्तुतमिश, इन्होंने यहाँ पर आक्रमण करके इसको दिल्ली में मिला लिया था, दिल्ली सल्तनत में ग्वालियर को मिला लिया था। नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान मुरैना में है और कुशवाहा की राजधानी के रूप में जाना जाता है? जो स्थान मुरैना में है और कुशवाहा की राजधानी, तो कौन सा स्थान है दोस्तों? सिहोनिया। इसका आंसर सेकंड रहेगा। क्या रहेगा? सेकंड इसका आंसर रहेगा सिहोनिया। सिहोनिया को हम सिहोनिया के नाम से भी जानते हैं। तो आप इस तरह से प्रश्न पूछे तो आप बता दें। अब यहाँ पर एक व्यापम ने प्रश्न पूछा था इसी स्थान से, प्रश्न था कि सिहोनिया में मतलब उन्होंने मंदिर का नाम पूछा था। मंदिर क्या था? काकन मठ।
काकन मठ कहाँ पर स्थित है? तो यह सिहोनिया में है, याद रखें, जो कि कहाँ पर पड़ता है? मुरैना जिले में पड़ता है। कछवाहों की राजधानी थी, ग्यारहवीं शताब्दी में इसकी कछवाहों ने स्थापना की थी। जो काकन मठ है यह शिव मंदिर है। कौन सा मंदिर है? शिव मंदिर है। इसके अलावा सिहोनिया जैन धर्म के अनुयायियों के लिए भी काफ़ी प्रसिद्ध है। यहाँ पर ग्यारहवीं शताब्दी में अनेक मंदिर बनवाए गए जैनों के, जिनके हमें अवशेष वहाँ देखने को मिलते हैं, जैसे कि शांतिनाथ, ठीक है, कुंथुनाथ, अराहनाथ, आदिनाथ, पार्श्वनाथ, जो मंदिर हैं यहाँ पर मिलते हैं हमें देखने को। अगला प्रश्न है, दिलावर खान ने मालवा सल्तनत की शुरुआत की और अपनी राजधानी कहाँ स्थापित की? तो दिलावर खान ने जो है मालवा सल्तनत की स्थापना की थी और अपनी राजधानी कहाँ पर स्थापित की? मांडू में की। कहाँ पर की दोस्तों? मांडू ने, मांडू में इन्होंने अपनी राजधानी स्थापित की। हम यहाँ पर देख लेते हैं कुछ चीज़ें, जैसे कि इस बार पीएससी में एक प्रश्न पूछा था कि जहाज महल का निर्माण किसने कराया था, बड़ा कंट्रोवर्शियल हो गया था बाद में यह प्रश्न। लेकिन इसके अलावा भी और महल हैं वहाँ पर जिनका निर्माण अलग-अलग शासकों ने करवाया, उनके बारे में हम देख लेते हैं। सबसे पहले मांडू का जो किला है इसका निर्माण होशंग शाह ने करवाया था, जो कि यहाँ का सर्वाधिक महत्वपूर्ण किला भी है। और इसमें जो दरवाज़ा है दिल्ली दरवाज़ा, कई बार पूछता है कि दिल्ली दरवाज़ा किस किले में स्थित है, तो यहाँ पर मांडू का जो किला है यहाँ पर दिल्ली दरवाज़ा स्थित है। इसके अलावा बाज बहादुर और रूपमती के महल भी यहाँ पर स्थित हैं, जिसकी स्थापना सुल्तान नसरुद्दीन शाह ने करवाया था। किसने करवाया था? सुल्तान नसरुद्दीन शाह ने करवाया था। आगे बढ़ते हैं हम और अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, शहडोल जिले में किस शासक के सिक्के पाए गए हैं? तो किस शासक के सिक्के पाए गए हैं? कनिष्क के। कनिष्क जो थे कुषाण सम्राट थे। कौन थे? कुषाण सम्राट थे। और इनके सिक्के शहडोल जिले में पाए गए हैं। और यह सिक्के जो है यूनानी भाषा और इसमें लिपि जो है मीरो मिली है। कौन सी? मीरो, जिसको हम मिहिर भी बोलते हैं, मिहिर लिपि में यह सिक्के पाए गए हैं। हम यहाँ पर देख लेते हैं इन सिक्कों का मतलब क्या है, इससे हमें क्या पता चलता है। इससे यह पता चलता है कि ईरान का जो सौर वंश था, कौन सा वंश? ईरान का जो सौर वंश था, इसकी पहुंच भारत तक हो चुकी थी, या यूं कहें कि मध्य प्रदेश के शहडोल तक भी इसकी पहुंच हो चुकी थी। और इसमें जो है सूर्य देव की इसमें प्रतिमा लगी हुई है, ठीक है। जो इसमें जो सिक्कों में आकृति है वह सूर्य का अंकन इसमें है, क्योंकि सूर्य ईरानी राजसी वेशभूषा है। क्या है? ईरान की राजकीय वेशभूषा थी। नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं, राजा भोज, इन्होंने भोपाल शहर का नाम दिया और, और इन्होंने कहाँ पर राज किया, यह प्रश्न आपसे पूछा है। तो भोपाल शहर का नाम राजा भोज ने दिया और इन्होंने राज कहाँ पर किया, तो इसका आंसर सी रहेगा, मतलब कि इंदौर में भी किया और धार में भी किया। इनके बारे में हम थोड़ा सा यहाँ पर डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं। तो सबसे पहले राजा भोज जो थे यह परमार वंश के एक पराक्रमी शासक थे, जो कि परमार वंश के नौवें राजा थे। कौन से थे? परमार वंश के नौवें राजा यह थे। परमारवंशी राजाओं ने मालवा को जो है मालवा की राजधानी धारा नगरी मतलब धार को धार से आठवीं शताब्दी से लेकर चौदहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक राज किया था। आठवीं शताब्दी से चौदहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक इन्होंने राज किया। भोपाल शहर का नाम राजा भोज ने दिया था और राजा भोज ने इंदौर और धार पर राज किया। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं। सिहोनिया मध्य प्रदेश के किस जिले में? हमने ऊपर देख लिया, मुरैना जिले में है, स्थित है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर चौदहवीं शताब्दी है, याद रखें चौदहवीं शताब्दी में मालवा क्षेत्र साम्राज्य घोषित हुआ, इसकी राजधानी क्या थी? देखिए चौदहवीं शताब्दी में मालवा क्षेत्र को साम्राज्य, क्षेत्रीय साम्राज्य, ध्यान रखना, क्षेत्रीय साम्राज्य घोषित किया गया, जिसकी राजधानी क्या थी? तो इसका जो आंसर रहेगा वह रहेगा मांडू। क्या रहेगा दोस्तों इसका आंसर? करेक्ट आंसर मांडू रहेगा। देखिए चौदहवीं शताब्दी में मालवा क्षेत्रीय साम्राज्य स्थापित हुआ जब इसकी राजधानी मांडू थी। तेरहवीं सदी में दिल्ली ने उत्तरी जो मध्य प्रदेश को हासिल कर लिया था और चौदहवीं सदी में ग्वालियर की तोमर और मालवा की मुस्लिम सल्तनत जो कि जिसकी राजधानी मांडू थी से क्षेत्रीय राज्यों के उभरने के बाद जो है पूरी तरह से ढह गई थी। कौन सी? दिल्ली सल्तनत पूरी तरह से ढह गई थी। आगे हम चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश इंदौर में शासन करता था? तो सीधी सी बात है, होलकरों ने यहाँ पर शासन किया है। इसका डिस्क्रिप्शन हम थोड़ा देख लेते हैं। यहाँ पर हम देखें, यहाँ पर होलकर वंश मध्य प्रदेश के इंदौर में मराठा शासक रहे हैं। होलकर राजवंश मल्हार राव से प्रारंभ होता है और आगे चल के इन्होंने स्वतंत्रता के समय में ब्रिटिश भारत की एक रियासत रहे हैं और भारत में भा, बाद में भारत संघ में शामिल हुए। नेक्स्ट प्रश्न हम यहाँ पर देखते हैं, रानी अवंतीबाई संबंधित हैं, तो कहाँ से संबंधित हैं? यह रामगढ़ से। कल भी हमने इनके बारे में देखा था। रानी अवंतीबाई ने भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम में इन्होंने अपनी भूमिका निभाई थी जो कि अठारह सौ सत्तावन में हुआ था और रेवांचल के मुक्ति आंदोलन की यह भी सूत्रधार थी। आगे हम बढ़ते हैं। अच्छा प्रश्न है, प्रश्न है शहर सलीमाबाद को कर्नल विलियम हेनरी स्लीमन ने अपना नाम दिया है, वह निम्न में से किसके दमन के लिए जाने जाते हैं? तो स्लीमन को हम किसके दमन के लिए जाने जाते हैं दोस्तों? यहाँ पर ठगी गतिविधियों के लिए। किसके लिए? ठगी की जो गतिविधि थी इसके दमन करने के लिए हम कर्नल स्लीमन को जानते हैं, हेनरी स्लीमन जिनको बोलते हैं। अच्छा, सलीमाबाद आप देखें, आप पढ़ते होंगे कई बार भूगोल, मध्य प्रदेश के भूगोल में पढ़ा होगा, यहाँ से कौन सी धातु प्राप्त होती है वो मुझे कमेंट्स करके बताइए आप। तो यह जबलपुर और कटनी के बीच में स्थित है और इस शहर को हम स्लेमन का शहर भी बोलते हैं। किसको? स्लीमन का शहर के नाम से हम इसको जानते हैं। आगे हम देख लेते हैं जो हेनरी थे, हेन, विलियम हेनरी स्लेमन थे, ब्रिटिश सैनिक थे और भारत में ब्रिटिश प्रशासक भी रहे हैं, जिन्होंने ठगी गतिविधियों को दबाने में अपना पुरजोर सहयोग दिया था। आगे चलते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, भोपाल राज्य किस सन में अंग्रेजों का संरक्षक बन गया था? तो कौन से सन में भोपाल राज्य अंग्रेजों का संरक्षक बन गया था? तो आंसर इसका रहेगा 1818 में। कब बन गया था दोस्तों? 1818 में। हमने कल देखा था इसमें कि एक मुगल सल्तनत के समय में एक अफगानी थे दोस्त मोहम्मद खान, इन्होंने भोपाल साम्राज्य की स्थापना की थी, ठीक है, भोपाल राज्य की इन्होंने स्थापना की थी। और इन्हीं जो दोस्त मोहम्मद खान थे, इन्हीं के वंशजों ने आगे चलकर कब 1818 में ब्रिटिश हुकूमत के साथ में संधि कर ली थी, ठीक है, और भोपाल राज्य एक ब्रिटिश रियासत बन के रह गया था। आज भी हम देखते हैं भोपाल को कि यहाँ पर मुगल संस्कृति हमें देखने को मिलती है। इसके अलावा भोपाल को नवाबी शहर भी कहा जाता है। एक पॉइंट और आप नोट कर लीजिए, 1737 में मराठाओं ने मुगलों को भोपाल की लड़ाई में मात दे दी थी। कब दे दी थी? 1737 में, ठीक है, इस चीज़ को आप याद रखें। 1737 में मराठा, जो मराठाओं की सेना थी, इनने मुगलों को भोपाल की लड़ाई में पराजित कर दिया था। नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं, 18वीं शताब्दी में होलकर रानी अहिल्याबाई की प्रतिमा ने निम्नलिखित में से कौन सी कला रूप को प्रेरित किया था? तो कौन सी कला जो है अहिल्याबाई की प्रतिभा ने निम्नलिखित में से कौन सी कला रूप को यहाँ पर प्रेरित किया था? तो इसका आंसर जो रहेगा करेक्ट वाला वह रहेगा महेश्वरी साड़ी। कौन सी साड़ी? महेश्वरी साड़ी इसका जो है करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम और अगला प्रश्न देखते हैं। भारत में नेपोलियन के रूप में किसे मध्य भारतीय किस मध्य भारतीय शासक को जाना जाता है? तो कौन से मध्य भारतीय शासक को भारत में नेपोलियन के रूप में जाना जाता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वह रहेगा यशवंत राव होलकर। किसको जाना जाता है? यशवंत राव होलकर को। ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। हम यहाँ पर थोड़ा यशवंत राव होलकर के बारे में जान लेते हैं। यह महान योद्धा थे और इनको जो नेपोलियन की संज्ञा दी है वह किसने दी है? जो है विख्यात इतिहासकार हैं एन एस ईमानदार। कौन है? एन एस ईमानदार। इन्होंने इनको यह संज्ञा दी है। यशवंत राव होलकर का जन्म 1776 में हुआ था। कब हुआ था? 1776 में हुआ था। इनके पिता तुकोजी राव होलकर हैं, जो कि पश्चिम मध्य प्रदेश की मालवा रियासत मतलब इंदौर में इन्होंने राज किया है। चलिए आगे चलते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, निम्नलिखित मुगल शासकों में से मुकुंदपुर में किसका जन्म हुआ? तो मुकुंदपुर में कौन सा मुगल शासक था जिसका जन्म हुआ? तो अकबर द्वितीय का। किसका हुआ? अकबर द्वितीय का जन्म हुआ था।
तो यह मुकुंदपुर कहाँ पड़ता है? आपने देखा होगा सतना जिले में। किसके लिए फेमस है आप मुझे कमेंट्स करके बताइए। तो सतना जिले की जो अमरपाटन तहसील है, यहाँ का एक गांव है मुकुंदपुर। यहाँ पर मुगल राजा जो थे अकबर द्वितीय, जो कि मुगल साम्राज्य के सोलहवें राजा थे, इनका जन्म यहाँ पर हुआ था। चलिए आगे चलते हैं हम और अगला प्रश्न देखते हैं। मध्य प्रदेश में किस स्थान को राजा कीर्तिवीर की राजधानी के नाम से जाना जाता है? तो कौन सा स्थान है जो कीर्तिवीर की राजधानी के रूप में जाना जाता है? तो महेश्वर इसका करेक्ट आंसर रहेगा। कीर्तिवीर अर्जुन, और इनको हम सहस्त्र अर्जुन भी बोलते हैं, ठीक है। यह यदुवंश का एक प्राचीन राजा थे, बहुत वीर और बहुत प्रतापी राजा थे। आज चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, मध्य प्रदेश की किस सदी में दिल्ली सल्तनत ने नियंत्रण आया? मध्य एक मिनट, दिल्ली सल्तनत ने मध्य प्रदेश में किस सदी में नियंत्रण स्थापित किया, यह प्रश्न है। तो कौन सी सदी में किया दोस्तों? तेरहवीं सदी में। याद रखें आप यहाँ पर तेरहवीं सदी में मध्य प्रदेश ने, दिल्ली सल्तनत ने पूर्ण पूर्ण रूप से यहाँ पर नियंत्रण स्थापित कर लिया था। इसमें हम देखें कि तेरहवीं सदी में दिल्ली सल्तनत के दिल्ली सल्तनत में उत्तरी मध्य प्रदेश को हासिल किया और चौदहवीं सदी आते आते ग्वालियर के तोमर और मालवा के मुस्लिम सल्तनत को भी, जिसकी राजधानी क्या थी, मांडू थी, को भी इन्होंने हासिल कर लिया। और आज का जो हम मध्य प्रदेश देखें तो सारा मध्य प्रदेश उस समय में किसके अधीन आ चुका था? तेरहवीं और चौदहवीं शताब्दी में मुगलों के अधीन है आ चुका था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं, भोपाल का विलय मध्य प्रदेश में किस सन में हुआ था? तो बिल्कुल सिंपल प्रश्न है, जब हम तो पुनर्गठन पढ़ेंगे तो इसको हम विशेष रूप से पढ़ेंगे। तो उन्नीस सौ छप्पन ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के दौरान स्वतंत्रता सेनानियों के कब्जे में धार का किला किस तारीख तक था? तो किस तारीख तक धार का किला जो है स्वतंत्रता सेनानियों के कब्जे में था? तो इसका आंसर क्या रहेगा दोस्तों? आंसर रहेगा इसका 31 नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन, इकतीस नवंबर उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ सत्तावन इसका आंसर रहेगा। बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम, अगला प्रश्न देखते हैं। दिल्ली गुजरात के बीच एक समृद्ध व्यापार के कारण मध्ययुगीन समय में कौन सा शहर एक महत्वपूर्ण शहर बन गया था तथा मध्य प्रदेश उसका वर्तमान नाम क्या है? तो वह उस शहर का नाम पूछा है जो कि मध्ययुगीन समय में दिल्ली और गुजरात के बीच में था और उसका वर्तमान नाम आपसे पूछ रहा है। तो इसका क्या आंसर रहेगा दोस्तों? सिरोंज इसका जो है करेक्ट आंसर रहेगा। कौन सा रहेगा? सिरोंज इसका करेक्ट आंसर है। चलिए, सिरोंज जो है आज की वर्तमान में हम बात करें तो विदिशा जिले में पड़ता है। कहाँ पर पड़ता है? विदिशा जिले में पड़ता है। विदिशा की एक है तहसील भी है।
नेक्स्ट प्रश्न है, मालवा की मुस्लिम सल्तनत की राजधानी क्या थी? तो मालवा की मुस्लिम सल्तनत की राजधानी क्या थी दोस्तों? तो सीधी सी बात है, कई बार यह प्रश्न रिपीट हो चुका है, इसका आंसर रहेगा मांडू। क्या रहेगा इसका आंसर? मांडू इसका करेक्ट आंसर रहेगा। निम्न राजपूत वंशों में से किसने मध्य प्रदेश पर शासन किया? तो कौन से राजपूत थे जिन्होंने मध्य प्रदेश पर शासन किया है? तो चालुक्यों ने मध्य प्रदेश पर शासन किया है। चालुक्य प्राचीन भारत का एक प्रसिद्ध क्षत्रिय गुर्जर राजवंश था, जिसकी राजधानी क्या थी? बादामी या बतापी। बादामी या बतापी हम इसको बोलते हैं। तो इन्होंने मध्य प्रदेश पर राज्य किया। नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं यहाँ पर, किसकी मृत्यु के बाद से मध्य प्रदेश में मुगल साम्राज्य कमजोर हुआ? तो औरंगजेब की की जो है मृत्यु हो गई थी। कब हो गई थी? 1707 में इनकी मृत्यु हो गई थी। इसके बाद से जो है मध्य प्रदेश तो क्या पूरे भारत में ही मुगलों की स्थिति कमजोर हो गई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, विख्यात रानी अहिल्याबाई निम्न में से कौन से स्थान से संबंधित है? तो इसका आंसर क्या रहेगा दोस्तों? आंसर इनका रहेगा महेश्वर से। कहाँ से रहेगा दोस्तों? महेश्वर से इनका संबंध था। नेक्स्ट प्रश्न हम देखते हैं यहाँ पर, महाजनपद युग में उज्जैन किस जनपद की राजधानी था? तो महाजनपद युग में उज्जैन किस जनपद की राजधानी था? तो अवंती जनपद की। किसका? अवंती जनपद की है राजधानी थी। मैंने कल भी आपको बताया था इसमें कि इसको दो भागों में उज्जैन महाजनपद युग में इसको बांटा गया था, उत्तरी और दक्षिणी में। तो आज हमने इसमें 25 क्वेश्चन देखा है। आगे हम इसमें 25 ही क्वेश्चन रहने दें या 50 क्वेश्चन बढ़ाएं, आप कमेंट्स करके मुझे बताइए। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।